इंदू धर्म में सूरे से जुड़े कई बड़े पर्व मनाय जाते हैं, जैसे मगर संकरान्ती छटादी, जोतिश में भी सूरे को गहव का राजा कहा गया है, सूरे के हर मीने होने वाली राशी गोचर को संकरान्ती कहा जाता है, सूरे के मगर राशी में गोचर का मगर संकरा का जाप और सूरह 40 का पार्ट बहुत प्रबावी होता है अधी जानते हैं सूरह 40 पढ़ने के फायदे सूरह 40 पढ़ने से कुंडली से सूरह घ्रह मजबूत होता है वरना कमजोर सूरह जात को धेरो समस्या देता है जैसे कमजोर सेहत आत्मिश्वास की कमी मान हानी असफलता आदी वही कुंडली में सूरे का मजबूत होना बहुत लाब देता है लिहाजा रोज सुबह स्नान करके सूरे देव को अरदे दें और फिर सूरे चालिसा का पार्ट जरूर करें सूरे की पूजा करने सूरे चालिसा पढ़ने से जातक देदायू होता है उसकी सेहत अच्छी रहती है यदि रोज सूरे चालिसा ना पढ़ सेके तो कम से कम रविवार के लिए जरूर सूरे चालिसा का पार्ट करें यदि कहीं विबारियां निराशा के शिकार हैं तो रोज सूरे चलिशा का पार्ट करें इससे से समंदी समस्यां दूर होती हैं और विक्ति निरोगी रहता है सूरे चलिशा का पार्ट विक्ति में आत्मिश्वास ओड़जा और साहस का संचार करता है इसे उसे कामों में सफलता मिलती है, सूर्य नेतरफ शम्ता देते हैं मजबूत सूर्य विक्ती को राजनीती में उचा मुकाम दिलाता है, इसके अलावा भी किसी शेत्र मजाया तो खूप तरक्की मिलती है सूर्च अलिशा का पार्ट करने से अकाल मिर्टू का खत्रा भी दूर होता है सूर्च अलिशा का निमित पार्ट करने वालों अपने कामों पर समय से और पूरी इमानदरी से पूरा करने वालों को खुब सफलता मिलती है उसकी जश केरती बढ़ती है, समान में मान समान भी बढ़ता है ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेर चैनल को सब्सक्राइब जरू करें धन्याबाद